दर्बंगा में पुलिस बल और बाइक चोड गिरोफ के बीच फाइरिंग दो अपराधी ग्रफतार दर्बंगा सिरे के बाहत्रोपूर थाना च्छेतर के तारालाही गाउ में बाइक चोड गिरोफ को ग्रफतार करने गई पुलिस पर बदमाशों ने राउंड फाइरिंग कर दी फाइरिंग में किसी के भी अताहत होने की सुच्रान नहीं विली है दर्बंगा के वरिया पुलिसारीचर अफगाश कुमार ने बताये कि छापी मारी के दौरान बदमाशों राद के अंधिरे का फाइदा उठा कर भागने में सफ़र रहे और पुलिस दौरा की गई कारवाई के दौरान पहले पज़़ाओ किया गया फिर फाइरिंग की गई जिसके बाद पुलिस ने आत्मरक्षा में फाइरिंग की वहीं सस्पे अफकाश कुमार ने कहा कि लगतार बाइक चोर गिरों पर जिले में कारवाई हो रहे है इसी क्रम में सूचना मिली थो कि बादर पर थाना च्छितर के तारालाही गवं में बाइक चोर गिरों के सिरस्थे जुटे है इस बात के सक्यापन के लिए एक टीम को तारालाही भेजा गया था लेकिन पिछले कुछ दिन पहले कुछ घटाएं फुट इस बात को लेकर वहाँ धक्का मुक्षी हो गए जिसमें पुलिस को हलके फुलकी चोट गया है लेकिन पुलिस पाधी कारी ने स्पयम रखा और डीस पी ने मामली को संफाला वरिया पुलिस अरीचक अफकार शुबार ने कहा कि रात के अंधिरे का फायदा उप्था कर बदमाश भागने ने इस पाफ़ता है लेकिन पुलिस ने कारवाई करते हुए और दो बदमाश को ग्रफतार कर लिया है और प्रात्मी की भी तर्स की जाए तीनों से मोटर साइकल चोर गिरोग के किलाब करवाई हो रही है दर्मंगा जिले में और इसक्रम में कल भी सुचना मिली थी कि कुछ ऐसे चोर है और चोरी की गाड़ियां हैं जिनको एक जगह से बरामत किया जा सकता है उसके सत्यापन के लिए और डिकवरी जया रेस्टीन के लिए जो भी प्रोबेशनल डियेश्पी है वादुर्पुर के शेचो उनके नितेतों में एक टीम गई थी वहां तरलाही में रेडि करने के लिए प्रमारी करने के लिए लेकिन पिछले कुछ दिनों पहले कुछ ख प्रोबेशनल डियेश्पी है उन्होंने मामले को हैंडल किया वहां से गिरफतारी हुई है लेकिन अभी जो फायार दर्श किया जा रहा है उसमें जो नेम लोग होंगे और जो लोग भागे हैं वहां से कुछ लोगों के भागे जाने के भी सूचना है कि इस क्रम में लोग प्रात्पिकी दर्श की जा रही है आगे इसमें करवाई की जाएगी जो फायरिंग की बात आप बता रहे हैं तो उधर से लोगों की तरफ से रात का समय था अंधेरा था तो बोली चली उसमें एक दो रांड फायरिंग हुई इसके जवाब में इदर से पुलिस ने भी हव सुबास चोग दर्बंगा